हेलो बच्चो वेलकम टू रिजांगला एजुकेशन माई नेम है जबन आज स्टार्ट करते हैं नया टॉपिक कौन सा एल्कोहल एथर एंड फिनॉल ठीक है कौन सा चेप्टर है एल्कोहल एथर एंड फिनॉल या एल्कोहल एल्कोहल फिनॉल एंड एथर ठीक है तो आपको मालू है बच्चो क्या वाटर मॉलिक्यूल का फॉर्मूला आप जानते हो क्या होता है हेंज कॉलज फिनॉल एच थीक है यहां से क्या गरूँ एक गरूप को हटा के किसको एच गूरिप को खितर के क्या लगा दूए हलकाइल खुरो थीक है है सी-स से किस से कर दो कार्वन है दो-कार्वन चैजर थ थीक है ओ एच तो यह क्या हो जाएगा आपका alcohol ठीक है कौन सा हो जाएगा alcohol यद मैं यहाँ पर इस methyl group को हटा के hydrocarbon यहाँ पर कैसा लेलू एरोमेटिक क्या लेलू एरोमेटिक रिंग ठीक है एरोमेटिक यानिक यहाँ पर कैसा बेंजीं रिन लगा दूं तो यह क्या बन जाएगा आपका फिनॉल ठीक है यह इस में से दोनों हाइडोजन हटा के क्या लगा दूं मैं इस में से वाटर में से दोनों हाइडोजन हटा क क्या लगा दूँ च्छी ओ यह क्या आपका एथर ठीक है तो आपको मालूम होना चाहिए एलकोल कौन होगा यद मैंने वाटर में से एक हटा के क्या लगा दिया है च्छाटा के मिठाइल गुरूप तो क्या बन जाएगा वह एलकोल में कनवर्ट हो जाएगा यद मैंने क्या लगा दिया है फिनायल गुरूप बेंजी ummy तो यह किसम हो जाएगा आपका फिनौल में ठीक है दोनो अर्ट्रूजन अड़ा के क्या लगा दिया मिठाइल गुरूप या बेंजीन गुरूप तो वो क्या हो जाएगा आपका बनेंगा कौन सा एथर ठीक है इतनी वाम में हम हमें मालू होना चाहिए कि यूद कौन सा होता है गडाय कौन है और फिनॉल कौन है ठीक है ठीक है तो डेφिनेशन लिखो ऐलकोहल ऐलकोहल dew of ap Wash के डैस द्राइव है ड्राइब त है है ॉधर रों हॉ य। कौन से है shout कारवन हई हड्रोकारबन में कौwn? अलेफाटिक. ठीक很 कौन से? अलेफाटिक. अलेफाटिक? हई रिप्लेश्मेंट? रिप्लेशमेंट रिप्लेश्मेंट? वन और ओर थीट्रोजन? हई ड्रोजन? atom by hydrogen atom ठीक है by by corresponding pointing number of number of hydroxyl group hydroxyl group OH respectively ठीक है क्या करूँ मैं alcohol किसे बोलेंगे alcohol उसे बोलेंगे जिसमें से क्या है hydrogen क्या हो जाए burn और more hydrogen atom क्या हो जाए replace हो जाए किस से number of hydroxyl group तो उनको क्या बोलते हैं alcohol बोलते है are known as are known as alcohol ठीक है तो आपका क्या है क्लासिफिकेशन अफ अफ एल्कोहल क्लासिफिकेशन अफ एल्कोहल एल्कोहल कितने टाइप्स के होते हैं ठीक है एच मोनो हाइड्रिक मोनो हाइड्रिक डाइ हाइड्रिक ट्राइ हाइड्रिक और पॉली हाइड्रिक कौन सा मोनो हाइड्रिक ड्राइ हाइड्रिक डाइ हाइड्रिक ट्राइ हाइड्रिक ट्राइ हाइड्रिक और क्या पॉली हाइड्रिक कंट पॉलिहाइड्रिक sorry पॉलिहाइड्रिक ठीक है पॉलिहाइड्रिक corresponding they contain they contain 1 2 3 or many hydroxyl group many एनी हाइडॉसिल ओक्सिल गुरूप रेस्पेक्टीवली रिश्पेक्टी वली ठीक है एलकॉल क्लासिफिकेशन आप एलकॉल परादुने कि टाप की ऐलकॉल होंगे तो स्ट एलकॉल को क्या क्या करते क्लासिफाइड करते हैं खैसे मॉनो हाईद्रिक डाइद्रिक ट्राई हाईद्रिक और क्या और कैसे पॉलि हाईद्रिक क्या बॉलेंगे इंούμε्स यह थिश्मिक पॉलेगे तो इसको से बोलेंगे जिसमें number of कैसे हों मैनि हाइड्रोक्षिल ग्रूप जिसमें क्या हो 3 से ज्यादा होंगे हाइड्रोक्षिल गूर्प तोने क्या बोलेंगे पॉलि हाइड्रोक्षिल घ्रूप ठीक है ना पॉलि हाइड्री система ठीक है तो यह किसका बात हुई classification of alcohol जैसे कौन सा बात कर रहा हूं है monohydric CH2H5 OH यह क्या आपका ethyl alcohol ethyl alcohol सही है क्या है इसमें ethyl alcohol कितने hydrogen है इसमें कितने एक hydrogen यह वाला कैसा आपका hydrogen कैसा है एक है ठीक है तो इसे क्या बोलेंगे हम कौन सा बोलेंगे poly कौन सा यह monohydric sorry कौन सा monohydric क्योंकि कितने oxygen है hydroxyl group एक है तो इसे बोलेंगे monohydric ठीक है जैसे ch2oh ch2oh ठीक है इसमें कितने है इसका नाम क्या है methyl ethane bond to diol जिसे क्या बोलते है डायोल एथेन bond to diol और क्या बोलते है इसको और यह भी बोलते हैं कौन सा बिस्टिनल डायोल ठीक है कौन सा बोलेंगे बिस्टनल डायोल ठीक है बिस्टनल डायोल ठीक है और इससे क्या बोलते हैं आपका बंटू डायोल हो गया इस पर कितने हैं इसे क्या बोलेंगे डाइडरिक क्या बोलेंगे इसको डाइडरिक डाइडरिक क्यों बोलें क्योंकि इस पर कितने हैं दो हाइडॉक्सिल गुरूप है इसलिए इसको क्या बोलें डाइडरिक ठीक है कितने गुरूप है यहां पर कितन तू तू हाइड्रोक्सिल गुरूब इसलिए इसको क्या बोले डाय हाइड्रेक ठीक है ना तो यह कितने दो यह मेरा तीन हो जैसे पर शी एच टू ओ एच ठीक है सी एच ओ एच चैस्टू ओएच ये कितने कार्वन है वन तू थ्री प्रॉप हो पिन ठीक है तो किना वन तू थ्री ट्राइल प्रिजेट हाई रखल गुरुप है इसमें कितने ही दॉक रुप है प्रिजेंट है इसलिए इसको क्या बोले है ट्राइए ओल ठीक है कौन सा ट्राइए ओल तो इसका नाम क्या हो जाएगा तीन है तो ट्राइए हाइड्रिक क्या हो जाएगा यह ट्राइए हाइड्रिक ठीक है कैसे यहां से एक हाइडोजन अठाके क्या लगाया एक यहां से भी एक हाइडोजन अठाके क्या लगा रहे है रिपलेस कर रहे हैं एक यहां से भी एक हाइडोजन को अठाके क्या कर लगा रहे हैं हम एक कितने हाइडोक्सिल गुरूप है तीन है तो क्या बोलेंगे ट polyhydric ठीक है तो आपको समझ में आया हुगा ट्राई हाइड्रिक पॉली और कौन सा monohydric और डाई हाइड्रिक किसको कहते हैं ठीक है अब चलते हैं क्लासिफिकेशन ओफ क्लासिफिकेशन ठीक है या ऐसे लिखो ठीक है छोड़ो इसे यहाँ पर लिखो आप monohydric कौन सा monohydric hydric alcohol monohydric alcohol can be further further classified into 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 ठीक है अभी मैं इस चैप्टर में आपका alcohol एथर और फिनॉल चलना है तो मैं क्या आपका बेसिक पार्ट से ही चलना हूँ अच्छी मोमराईज होंगी सारी चीजी मेमराईज होंगी उतने से अच्छे से तो चैप्टर भी हमें क्या रहेगा ध्यान रहेगा ठीक है तो हमें पर कर रहे हैं ति किस्में प्राइमरी आलकोछ रिख ayam टिक किस्में primary alcohol primary alcohol होता है ben ठीक है कौन सा इस है if OH group hydroxyl group group is attached with attach with primary primary carbon atom जब क्या हो आपका hydroxyl group किस से attach हो primary carbon से attach हो तो उसे क्या बोलते primary alcohol ठीक है जैसे आपका कौन सा CH2 CH3 तो यह क्या है एक hydrogen को अटा के मैंने क्या लगाया हो जाएल तो यह कारवन कौन सा primary carbon है कौन सा यह प्राइमरी तो यह इसके घाल लगा तो इसे क्या बोलेंगे primary alcohol क्या बोलेंगे इसको primary alcohol तो यह कौन सा आपका uso primary alcohol ठीक है एलकॉल कैसी होता है ठीक है इतनोल मैंने पी नहीं है अप्ला दी गई है ना तो यह क्या है एल्कोल इथाइल एल्कोल ठीक next क्या कौशा है secondary alcohol ठीक है कौशा secondary री एल्कोल secondary alcohol किसे बोलेंगे किसको इफ hydroxyl group group is attached with attached with with secondary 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 carbon atom किसे secondary carbon atom से क्या है आपका hydroxyl group attached है secondary carbon कौशा जैसे CH CH3 ठीक है इस पर क्या लगा दिया पहले कितने थे एक methyl था तो क्या बोले थे primary लेकिन मैंने यहां पर क्या लगा दिया दो मितायल लगा दिया और क्या लगा दिया एक secondary alcohol तो यह कौन सा आपका secondary alcohol ऐसे भी लगते है secondary alcohol ठीक है सही है अब आता है तरसरी एलगोल ठीक है कौन सा तरसरी एलकोल तरसरी एलगोल क्या इफ यहापर क्या इफ हाइड अक्सल गुरूब इफ हाइड आख्यल गू रूप इज अटेच बेद वेद तर्सरी कार्बन एटम जब क्या हो आपका तर्सरी कार्बन एटम से क्या है हाइडॉक्सिल ग्रोप अटेच है तो उसे क्या बोलेंगे त्री डिग्री या तर्सरी एलकोल जैसे क्या कार्बन एक मिठाइल से ये अटेच है ठीक है कौन सा दो हाइडोजन होते थे तो क्या बोलते थे प्राइमरी एक हाइडोजन अटाके एक और मिठाइल लगा दिया तो क्या हो गया ये थी डिग्री कौन सा कार्बन हो गया थी डिग्री और इस पर क्या लगा हुआ है आपका OH ग्रूप तो ये कौन सा आपका तरसरी ऐल्कोहल है कौन सा जे तरसरी ऐल्कोहल ठीक है ठीक तो ये किसकी primary, secondary और तरसरी ऐल्कोहल ठीक अब चलते हैं कौन सा allylic alcohol कौन सा allylic alcohol कौन सा इन विच क्या कौन सा इन विच जिसमें हाइड्रोक्सिल गुरूप गुरूप इज अटैच बिद एस्पी थी हाइड़ाइज कारवन विद एस्पी थी हाइड़ाइज हाइड़ाइज कारवन एटम इज किससे आपका यद हाइड्रोक्सिल गुरूप किससे अटैच है एस्पी थी हाइड़ाइज कारवन एटम इज नेक्स तू इज नेक्स तू एस्पी कारवन कारवन इज नेक्स तू कारवन कारवन डबल बन ठीक है किससे कारवन नेक्स तू कारवन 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 double bond ठीक है किसे बोलेंगे जैसे मैंने किसका बोला ये SP3 जब मेरा क्या है hydroxyl group किस पर attach है SP3 कौन सा ये मैंने SP3 ठीक है ये carbon कैसा SP3 इस पर क्या लगा हुआ attach क्या है किस पर हो SP3 क्या हो carbon carbon double bond ठीक है ये कौन सा carbon carbon double bond इस से next carbon कैसा होना चाहिए ये वाला carbon होना चाहिए कौन सा आपका SP3 कौन सा होना चाहिए SP3 इस carbon पर क्या double double carbon bond से next carbon पर क्या है SP3 है उस पर कोई hydroxyl group present है तो इस position को क्या बोलते है अलायलिक पोजीशन duod os ग्रूपेल फिरंट है तो इससे क्या बोलेंगे अलायलिक एल्ठोल क्या बोलेंगे इसको अलायलिक हैलकोल है जो Sohya Il koal जाने कि क्या कार्बन कार्बन डबल बॉण से नेक्स पोजीशन कैसी हो SP3O यद मेरा OH ग्रूप है तो इससे क्या बोलेंगे Allylic Alcohol यद यहापर क्या क्लोरिन है तो इससे Allylic Chloride बोलेंगे क्योंकि ये वाली position कैसी है मेरी Allylic Position है ये कौन सी position है Allylic Position आप लिख सकते हो It is Allylic Position ठीक है ब्रैकेट में ये कौन सी है It is Allylic Position सही है ठीक अब बात करते है बेंजाइलिक एलकोहल कौन सा ये कौन सा आपका फोट ठीक है फिप्त है आपका कौन सा बेंजाइलिक बेंजाइलिक एलकोहल बेंजाइलिक एलकोहल गौन सा होता है बेंजाइलिक एलकोहल इप इन विच Kyan in which Hydro-oxyle group Hydro-oxyle group Is attached with attach with किससे sp3 hybridized carbon sp3 hybridized hybridized carbon atom atom ठीक है किससे attach हो sp3 hybridized maybe sp3 ठीक है is next to is next to next to किससे aromatic ring next to aromatic ring ठीक है किससे यह कैसा था किससे यद मेरा hydroxyl group attach है किससे with sp3 hybridized carbon atom is next to sp3 hybridized carbon atom से next position कौन सी होना चाहिए aromatic रिंग है तो वो क्या बोली जाएगी आपकी benjalic position कौन सी जैसे ठीक है अभी समझाते हैं कैस ठीक यह क्या आपका sp3 hybridized carbon है ठीक है एक और बैलेंसी ले लो यहां पर ठीक है यह कौन सी होगी ठीक है यह यहां पर क्या क्या है आपकी इससे next वाली position पर क्या है benjin ring या aromatic ring क्या है आपकी attach है तो उससे क्या बोलते है benjalic position यह कौन सी आपकी position बोली आईगी कौन सी position benjalic position ठीक है ring से next position को क्या sp3 होनी चाहिए यानि कि यह ring में आप समझ सकते हो यहां से क्या sp2 है यह hybridized कौन सा है sp2 इससे next carbon कैसा है sp3 यह उस position को क्या बोलेंगे sp2 से कौन सी position बोल लेते है इसको allylic position यह आपको यहां पर अलम है ring में क्या है आपका ring में क्या है double pi bond है यह pi bond है ठीक है कौन से यह pi bond यह वाला carbon कैसा है sp2 इससे next carbon कैसा होना चाहिए sp3 यह उस carbon पर क्या है आपका जैसे मैं ring को इसको क्या कर दू दूबका दू ठीक है तो आपको ऐसी नजर आते है यह वाला ch2 double bond ch और यहां पर ch2 ठीक है ना तो ऐसे ही क्या ring में यह भी कौन से हाइबडाज है आपका sp2 हाइबडाज है यह कैसी position लग रही है अला इलिक लेकिन यहां पर क्या benzene ring है तो इसको क्या बोलेंगे benzylic position कौन सी position बोलेंगे इसको it is यह कौन सी आपकी benzylic position benzylic position यह यहां पर oh group present है तो इससे क्या बोलेंगे benzylic alcohol यह और कोई group होगा तो उसका नाम लेतेंगे यह chlorine यहां पर होता है तो उसे बोलेंगे benzylic chloride ठीक है तो यहीत आपको आलायलिक कौनसा है benzylic कौनसा है यहां पर क्या है SP 3, Eight, Next carbon कौन साओना होनी चाहिए SP3 से क्या आगी aromatic ring आगई तो इसे फिली सीんな बोलें benzylic alcohol ठीक है यहां पर क्या था था SP3 से कौन सा होना चाहिए कारवन कारवन डबल बॉंड नेक्स्ट तो कारवन कारवन डबल बॉंड तो इसे आलायलिक पोजिशन बोल लेते ठीक है अब आता है आपका कौनसा बिनायलिक एलकोहल कौनसा बिनायलिक बिनायलिक एलकोहल बिनायलिक एलकोहल क्या होता है ठीक है बिनायलिक एलकॉल किसे बोलते हैं इफ इन विच या कह सकते हो इन विच हाइड्रो अक्सिल ग्रॉफ इन विच हाइड्रो अक्सिल ग्रॉफ yis लुटभजव निच एल्च विच को बढ़ हैं विचो नेक्छ को खैड्रो और है ट्रवच विच विच्विट कॉर्ष अक्विट क्रवण कॉर्ट क्रवब कारवन डवल बॉन्ड जब क्या हो मेरा हाइड्रो अक्सिल ग्रूप किससे अटेच है SP2 हाइब डाइज कारवन से अटेच है SP2 हाइब डाइज कारवन कारवन डवल बॉन्ड ठीक है जैसे है च्छाओ डवल बॉंड च यह कैसा है हाविड-ाइज कैसा है SP2 कारवन कारवन डवल बॉन्ड है यह कौनसा SP2 hybridize इससे क्या है आपका hydroxyl group attach है कौनसा ये वाला OH group attach है तो इससे क्या बोलेंगे benylic alcohol कौनसा alcohol बोलेंगे यद ये वाला alcohol attach है direct किससे SP2 hybridize है तो इससे क्या बोलते है benylic alcohol ठीक है यद SP2 से अगला carbon SP3 होता और उस पर hydroxyl होता group तो इससे बोलते है अलायलिक alcohol यद इससे क्या होता डारेक्ट क्या होती आपकी इस वाले carbon से attach ring होती बेंजीन रिंग होती तो ये carbon कौनसा होता आपका SP3 तो कौनसा होता वो benylic alcohol ठीक है तो जैसे मैंने अभी बताया था आपको benylic alcohol कौनसा था ये SP2 hybridize है इसससे next carbon कैसा होना चाहिए SP3 यद उस पर hydroxyl group present है तो उसे क्या बोलेंगे बेंजायलिक alcohol ठीक है ये position कौनसी बोली आती है बेंजायलिक पोजीशन सही है ठीक तो ये बात हुई किसकी बेंजायलिक alcohol कौन से बात हुई थी मॉनो हाइडरिक ठीक है अब चलते हैं मैथर की तरफ मैथर्ड मैथर्ड फॉर प्रीप्रेशन ओप एलकोहल प्रीप्रेशन ओफ एलकोहल ठीक है अब मैं क्या बता रहा हूँ मैथर्ड बता रहा हूँ फॉर प्रीप्रेशन ओप एलकोहल तो एलकोहल बनाने की कौन-कौनसी हुआरी बिदी है ठीक है मैथर्ड कौन-कौनसी मैथर्ड है पहला मैथर्ड किससे हमारा मैथर्ड है किससे from alkene alkaline alkene से क्या करेंगे हम alcohol बनाएंगे पहला method कौन सा है alcohol से alcohol बनाना है किस से alcohol बनाना है مجھے किस से alkaline से किस से टा alkaline से ठीक है तो alkaline क्या होती है आप जानते हो कौन सी होती है carbon carbon double bond जिसमें क्या हो कारवन कारवन डवन बॉर्ण होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं अलकी तो पहला इसमें फॉर्मूला है बनाने के लिए कौनसा कौनसा पहला इसमें बाई एसिडिक एसिडिक हाइड्रेशन बाई एसिडिक हाइड्रेशन क्या जब मैं क्या करू हलकिन की एसिडिक हाइड्रेशन कर दूँ तो मुझे क्या मिल जाता है एल्कॉल मिल जाता है जैसे कौनसा एल्कॉल ठीक है तो आर CH double bond CH2 इसकी क्या करा रहा हूं acidic hydrolysis करा रहा हूं ठीक है कैसी acidic hydrolysis आपको मालूम है acid कैसा होता है proton donor ये क्या आपका H plus है H plus क्या करेगा proton donate करेगा कहाँ पर लगेगा जहाँ पर क्या होगी किसी alkyne या कोई base होगा यहाँ पर alkyne कैसी होती है loosely pi bonded होती है कैसी होती है loosely pi bonded होती है क्योंकि इनके बीच में कैसी overlipping होती है side-wise overlipping होती है इस लिए इनकी reactivity क्या होती है ज्यादा होती है double bond की आपको मैंने ये भी बताया था electromeric effect पड़ा रहा था मैंने बताया था pi electron shared paired pi electron किदर की तरफ move करते है unsaturated item यद जिस item के पास क्या होगी electron negativity ज्यादा होगी उसकी तरफ क्या जाता है negative charge रहता है यद मेरा donating group है तो उससे negative charge कैसा जाएगा दूर जाएगा अब आपको माल में इस carbon पर क्या है methyl group है ये क्या दिखा रहा है आपका plus eye effect दिखा रहा है कौन सा plus eye effect दिखा रहा है इसलिए negative charge इदर की तरफ move नहीं करेगा क्योंकि ये donating group क्या करेंगे उसको destabilize करेंगे तो ये pi bond कि तरफ जाएगा इदर की तरफ जब ये pi bond इदर की तरफ जाएगा यहाँ पर कैसा चाहर जाएगा नेगेटिव negative को कौन स्टेबलाइज करेगा है च प्लस तो यहा पर क्या लग जाएगा आपका edge और इस जगह क्या लग जाएगा आपका OH ठीक है तो CH अभी बताता हूँ CH OH यहाँ पर क्या आपका CH to H ठीक है तो यह addition according किसके हो रहा है according to according to according to mark on if rule H कहाँ जाएगा जहाँ number of hydrogen क्या होंगे ज्यादा होंगे यहाँ पर OH कहाँ जाएगा यहाँ पर nucleophile कहाँ आता है यहाँ पर number of hydrogen क्या हों कम हों वहाँ पर क्या रहा है अपका nucleophile आ रहा है तो यह क्या हो रहा है according to mark on if rule किसके mark on if rule कॉनिकोफ रूल एडिशन किसके तुरू हो रहा है according to addition mark on if rule ठीक है तो यह addition किसके तुरू हो रहा है mark on if rule ठीक है इसकी mechanism बताता हूं मैं आपको ठीक है जैसे मैंने आपका क्या लिया था अलकीन ठीक आसी डबल बॉन सी एच्टू ठीक इसकी reaction मैं किससे करा रहा हूं एसेड के साथ ठीक है acidic hydraulise आपको मालम है पाई इल्यक्टरौन किदर की तरफ मूव करेगा इधर की तरफ यहाँ पर कैसा चाज आएगा उजितिव किदर की तरफ इदर की तरफ ठीक है यह जैसे negative charge आएगा तो यह hydrogen क्या करेगा है इससे neutralize कर देगा इसके negative charge को यहाँ पर क्या आपका positive charge और यह क्या हो गया आपका CH2 और यहाँ पर आपका लग गया एक hydrogen किसे acid से अब यह कैसा positive charge है positive charge को कौन stabilize करेगा यह कौन सा water क्या करेगा act करेगा as a nucleophile यह यहाँ पर attack ठीक है यह attack करेगा तो यहाँ पर कैसा charge आ गया यह positive charge को क्या कर रहा है stabilize कर रहा है ठीक है तो यहाँ पर क्या RCH CH2 H ठीक है H और यहाँ पर क्या OH यह oxygen ने जैसे electron donate किये तो oxygen पर कैसा आ गया positive charge more electronegative charge पर कैसा more electronegative element पर क्या आ गया positive charge यह कैसा highly unstable high unstable होने की बज़े से यह क्या करेगा इस hydrogen से bond pair of electron खीच लेगा और क्या हो जाएगा neutralize ठीक है यहाँ कोई acid यूज हुआ है HCl HVR जो भी है तो यहाँ पर क्या आपका H2SO4 कुछ भी यूज हुआ है तो यहाँ पर आपका क्या है negative part होगा वो क्या करेगा इस negative को क्या कर देगा neutralize जाने कि sensitive proton के साथ reaction कर जाएगा ठीक है तो यहाँ से क्या बन जाता आपका alcohol OH क्या CH2H ठीक है तो यह क्या बन गया आपका alcohol एडिशन यह न्यूक्लियोफाइल किसकी जगे जा रहा है इस वाले पैंटर पर जाने कि यहाँ पर कैसा बनना है stable कार्वो कैटाइन तो एडिशन अकॉर्डिंग तू किसके थू जा रहा है मार कॉनिफ रोल ठीक है अकॉर्डिंग तो मार कॉनिफ रोल ठीक तो यह क्या आपकी इसकी मेकेनिम थी किसकी एसिडिक हाइडोलाइस सही है अब मैं बात करता हूं किसकी रियक्शन बिद रियक्शन रियक्शन बिद सेकेंड है आपका इसमें बी या सेकेंड कुछ भी ले लो रियक्शन बिद अलकीन की रियक्शन हो रही है रियक्शन बिद हाइड्रो बोरेशन हाइड्रो बोरेशन इसकी रियक्शन क्या करा रहा हूं हाइड्रो बोरेशन करा रहा हूं किसका अलकीन का CH double bond CH2 इसकी reaction मैंने किस से कराई hydro तो है borohydride कौन सा BH3 in ether solvent THF ठीक है ठीक है और क्या आपका reaction करा रहा हूँ sodium borohydride ठीक है इसकी reaction करा रहा हूँ मैं किसकी alkyn की तो यहाँ पर क्या borohydride मालू में आपको कैसा है boron कैसा है Lewis acid कैसा है Lewis acid क्योंकि इसके octet complete नहीं है इसके पास क्या है vacant p-rvital होने की बज़े से यह कैसा वेव करता है Lewis acid की तरह है ठीक है यह acid और यह कैसा वेव करेगा nucleophile की तरह है ठीक है यह अपने electron इसको donate करेगा जैसे electron donate करेगा तो यहाँ पर product क्या बनता है पहले product देख लो फिर उसके बाद मैं mechanism बताता हूं इसकी ठीक है यह क्या R यहाँ पर क्या CH OH sorry यहाँ पर क्या आपका H और यहाँ पर क्या CH2 ठीक है यहाँ पर region और भी लिखना है मुझे यहाँ पर region आता है बेटा S2O hydrogen peroxide O negative ठीक है O negative sorry यह आता है hydrogen peroxide O negative ठीक है borohydride तो यहाँ पर addition according to कैसा हो रहा है addition according to addition of OH and OH H H H and OH according to according to anti-marconyph rule marconyph rule ठीक है anti-marconyph rule तो यह addition किसका होता है H और OH का according to marconyph rule होता है ठीक है जब किसकी borohydride की reaction कराता हूं यह addition boron और hydrogen का जो addition होता है वो किसके थुरू होता है according to marconyph rule लेकिन H और OH का क्या होता है anti-marconyph rule यह क्या आपका borohydride है मैंने बताया यह कैसा होता है है यहीं बता रहा था यहीं समझे लो ठीक है number of hydrogen कम होंगे वहाँ पर क्या जाता है H जाता है ठीक है सही है यहाँ पर number of hydrogen कितने दो तो OH आ गया यह number of hydrogen एक है तो एक क्या आ गया आपका hydrogen आ गया ठीक है पहले क्या होता है यह अलकीन यहाँ पर electron डॉनिट करती है जैसे ही अलकीन डॉनिट करेगी तो इस carbon पर कैसा चाह जाता है positive और यहाँ पर क्या CH2 B H H H और यह क्या एक hydrogen ठीक है कितने hydrogen होगे sorry कितने bond जादा बना दिया मैंने यह hydrogen हटा दू ठीक है क्योंकि इसकी balance ही पूरी होगी कैसा charge negative यह hydrogen कैसा act करते है as a reducing agent यह क्या करेंगे यहाँ से अपने hydrogen को क्या करेगा transfer करेगा तो यहाँ पर क्या बनती है four member cyclic transition state क्या बनती है four member cyclic transition state ठीक है तो four membered cyclic transition state बनता है यहाँ से ठीक है फिर उसके बाद hydrogen peroxide कैसा आता है O negative OH अब यहाँ पर यह reaction होती है ठीक है यहाँ पर यह क्या हो रहा है addition according to किसके हो रहा है markoniprol और OH H और OH का कैसा हो रहा है anti-markoniprol ठीक है तो यह किससे होई आपकी किससे hydroboration से ठीक है next reaction पढ़ते हैं हम इसमें कौन सी next reaction है आपकी from oxymercuration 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 demercuration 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 ठीक है ठीक है जब मैं क्या गड़ाता हूँ आपकी किसके साथ मैं alkyne की reaction पढ़ रहा हूँ सारी की सारी CH double bond इसकी क्या गड़ाता हूँ reaction कराता हूँ mercury acetate ठीक है CO2 ठीक यह क्या इसका और H2O इसकी reaction करा रहा हूँ oxymercuration इस reaction को क्या बोला जाता है oxymercuration demercuration or इसके साथ regent sodium borohydride ठीक है वो क्या करता है mercury क्या करता है mercury add होता है तो इससे क्या कर देता है demercuration कर देता है mercury को क्या कर देता है mercury को बहार निकाल देता है ठीक है तो यहाँ पर addition जो H और OH का addition होगा यह भी यहाँ पर कैसा होता है according to according to mark onif rule addition of OH addition of H and OH according to mark onif rule mark onif of rule ठीक है तो यह क्या होती है आपकी oxy-mercuration demercuration reaction सही है तो यह क्या होता है according यहाँ पर क्या बनती है three members cyclic transition state बनती है water क्या करता है more historic hinder side से क्या करता है attack करता है तो ring क्या हो जाती है open हो जाती है ठीक है ring open हो जाएगी तो mercury इदर की side में आ जाता है sodium borohydride क्या कर देता है उसको बाहर निकाल देता है ठीक है तो आपको बस रखना है कौनसा oxy-mercuration demercuration ठीक है यद आपको mecanim पूछनी है तो आप comment करके क्या comment करके मुझे बेश सकते हो ठीक है इसकी mecanim के बारे में ठीक है तो आपको जब भी mecanim इसकी draw करानी है तो आप comment करने ठीक है यह होता है यह कौनसा आपकी oxy-mercuration demercuration तो addition OH और H का किसके थूरू आता है according to mark on if so ठीक है यह हुई reaction किसकी oxy-mercuration demercuration ठीक है अब सम reaction पढ़ते हैं किसकी alcohol की alcohol की reaction पढ़ना है हमें किसकी यह किससे हमने preparation पढ़ लिया किसका alcohol बनाने का ठीक है कैंसा alcohol किससे पढ़ा पहले मैंने acidic hydrolysis कराई तो इससे क्या हुआ वह addition H और OH का किसके थूरू हुआ mark on if so ठीक है फिर मैंने क्या hydroporation से कराई H और OH का addition किससे हुआ according to anti-mark on if so ठीक है अब यहां पर क्या oxy-mercuration demercuration reaction पढ़ रहा हूँ इसमें addition of H and hydrogen का किसके थूरू रहा है according to mark on if you post किसकी रियक्षण किसकी पढ़ंगा alcohol के रियक्षण पढ़ंगा different difference ठीक है तो यह क्या आपका alcohol इसकी रियक्षण मैं पढ़ंगा ठीक है इसकी रियक्षण ज Messy कराता हूँ ठीक है किससे इसकी reaction में करा रहा हूँ आपका ठीक है इसकी reaction SCL से किससे SCL से जब मैं क्या कराता हूँ इसकी reaction SCL से कराता हूँ ठीक है ठीक है तो मैं पहले कराता हूँ किससे SCL से Concentrate SCL ठीक है एक कराऊंगा मैं क्या SCl Concentrate Anhydride Anhydride ZNCl2 ठीक है एक reaction मुझे करानी है किस से S O Cl2 किस के पिजेंस में है पिल्डीन के पिजेंस में सही है इसकी next reaction मुझे करानी है S O Cl2 से ठीक है और एक reaction और करानी है किस से इन पिजेंस आप Acid और क्या Heat दे रखा है ठीक है यह सारे के सारे क्या बनाएंगे आपके हैलाइड फॉर्म करेंगे Rx क्या बनाएंगे Rx लेकिन जो Acid और Heat के पिजेंस में reaction हो रही है यह reaction क्या बनाएगी Alkene क्या बनाएगी Alkene तो यहाँ पर कौन सी reaction होगी Elimination reaction कौन सी होगी Elimination reaction यह कौन सी हो रही है आपकी Nucleoplex substitution reaction कौन सी है यह एक क्या आ रहा है गुरूप आ रहा है हैलाइड आ रहा है एक को क्या कर रहा है बाहर कर रहा है तो कौन सी reaction हो रही है substitution reaction यह कौन सी होगी अलकीन formation हो रहा है यहां से क्या बनेगा elimination reaction ठीक है तो सबसे पहले पढ़ते है reaction with SCL ठीक है किसके साथ reaction with SCL reaction with concentrate SCL ठीक है alcohol की reaction मैं किस से पढ़ रहा हूँ concentrate SCL इस से पढ़ रहा हूँ अब यह क्या आपका acid क्या है यह acid और यह क्या है आपका base alcohol कैसा वेव करेगा base की तरह और यह कैसा वेव करेगा acid की तरह सही है पहले क्या होगी acid base reaction H plus क्या करेगा इस acid base को क्या देगा proton deronate करेगा और यहां से क्या बनेगा O H2 plus यह कैसा है H2 O plus कैसा है अच्छा living group है क्योंकि इसके पास क्या positive charge है more electron negative atom पर कभी positive charge नहीं रह सकता तो यह क्या करेगा bond pair of electron लेगा और यहां से क्या निकल जागा H निकल जागा अब इसमें दो condition है कितनी condition है two condition है एक condition यह है कि इसमें R यह form हो ठीक है if carvoketine is not form is not form यानि कि कौन सा stable carvoketine form नहीं हो रहा तो मेरी reaction कौन सी जाती है SN2 reaction यानि कि क्लोरीन बचा negative वो क्या करेगा attack करेगा और आपका क्या बनेगा alkyl halide ठीक है यद मेरा यह carvoketine कैसा है unstable carvoketine is not form यानि कि यह primary alcohol की reaction करा रहा हूं उसमें क्या बनेगा आपका carvoketine कौन सा बनेगा primary बनेगा वो कैसा होता unstable होता है तो यह कौन सी होगी reaction कौन सी हो रही है SN2 reaction यानि कि nucleophilic substitution reaction कौन सी second order reaction ठीक है यह मेरा क्या है इफ carvoketine क्या हो रहा है इफ carvoketine is formed is is formed stable तब कौन सी reaction होगी यहां से भी क्या बनेगा alkyl chloride लेकिन यह कौन सी होगी SN1 reaction कौन सी थ्रू जाएगी SN1 के थ्रू जाएगी reaction किसके थ्रू SN1 यह यह क्या है आपका primary alcohol है primary alcohol क्या देगा आपको SN2 reaction देगा 2 degree 3 degree allylic alcohol benzylic alcohol यह कौन सी देंगे SN1 reaction देंगे तो आप note करके लिख सकते हो जब क्या मेरी note करके डालो generally primary alcohol ठीक है primary alcohol कौन सी देगा आपको SN2 reaction ठीक है कौन सी SN2 reaction लेकिन 2 degree alcohol 3 degree alcohol allylic alcohol और benzylic alcohol यह कौन सी देंगे आपकी SN1 reaction देंगे कौन सी देंगे SN1 reaction क्योंकि इससे जो carvoketine बनेगा वो कैसे होंगे more stable होंगे इसलिए reaction किसके फेवर में जाएगी SN2 यह मेरा कौन सा है primary alcohol है यह कौन सा है primary alcohol carvoketine कैसा बनता है unstable इसलिए reaction किसके फेवर में जाती है SN2 ठीक है तो आपको यहाँ पर मालूम पड़ा यह यह alcohol मेरा क्या है 3 degree तो SN1 reaction जाएगी alkyl halide मिलेगा यह 2 degree है आपका वो primary है primary alcohol तो कौन सा alkyl halide मिलेगा लेकिन reaction फेवर जाएगी किसके SN2 पे सही है तो यह आपको मालू होना चाहिए इसके बारे में ठीक है अब चलते है reactivity order of acid halide ठीक है reactivity reactivity order of acid halide ठीक है acid halide hf hcl hbr और hi में किसकी सबसे ज़्यादा reactivity है आप जानते हो कि down the group जैसे periodic table में जाते हैं तो central atom का क्या होता है size increase करता है size increase करता है उससे क्या होती है central atom का size increase करेगा तो negative charge क्या होता है ज्यादा disperse होता है disperse होने से उस anine की क्या हो जाती है stability increase कर जाती है इसलिए ये bond length क्या होती है ज्यादा होती है इसका anine क्या होता है more stable होता है दूसी बात ही है size बढ़ेगा तो bond length क्या हो जाएगी increase हो जाएगी bond length increase हो जाएगी तो यह आसनी से क्या कर जाता है ब्रेक कर जाता है इसलिए है की reactivity क्या होती है ज्यादा होती है किस से है फ से ठीक है अब reactivity order of reactivity order of of alkyl of of alcohol ठीक है कौन सा एक ले लिए मैंने primary alcohol rcs2oh एक ले लिया मैंने क्या two degree alcohol और एक कौन सा ले लिया थी डिग्री alcohol ठीक है यह एसीड के साथ सबसे जादा जल्दी react कौन करेगा थी डिग्री alcohol क्योंकि यहां पर क्या है electron density ज्यादा है electron density जान रहा होने की वज़े से यह bond कैसे सीओ बॉंड कैसा है more polar है और आसानी से क्या कर जाएगा ब्रेक कर जाएगा इसलिए इसकी reactivity क्या हो जाएगी ज्यादा हो जाएगी ठीक है क्योंकि यह क्या है इसका polar bond कैसा है CO bond क्या है more polar है more polar होने की वज़े से यह क्या है इसकी electron density क्या करेगा यह ज्यादा electron donate करेगा oxygen पर कैसा negative charge ज्यादा आएगा तो ये कैसा बेव करेगा AJ base की तरह क्या करेगा ज्यादा इसकी base acity क्या होगी ज्यादा होगी इसलिए ये क्या है आसानी से protonation हो जाएगा इसलिए इस alcohol की reactivity क्या होगी ज्यादा होगी ठीक है तो ये क्या हुगा आपका किससे कर रहे हैं alcohol कि reaction किससे acid hyalide से ठीक है तो यह बात हुई किससे acid hyalide से next reaction करेंगे हम किसकी alcohol की reaction acid hyalide कौनसा concentrate के लिए प्रेटेट एसी एल एन हाइड्राइड जैडेन सी एल टू के प्रिजेंश में करेंगे फिर आगे रियक्षन देखते हैं सम्में क्या वनेगा आपका अलकाल है बनेगा लेकिन एच प्लस और हीट दे रखाया तो इसके केस में क्या बनती है है इलिमिनेशन रियक्षन बनती है तो क्या बनेगा अलकीन बनेगी ठीक है यह नेक्स्ट क्लास में करेंगे औल दबेश्ट आप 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 आप